Hello everyone, welcome to my channel Organize Your Life. My name is Swapna और आज हम बात करने वाले हैं microwave की कुछ time saving tricks जो मैं डेली कुकिंग रूटीन में यूज़ करती हूँ। तो आइए शुरू करते हैं कि देखिए, आपको दिखेगा upma बनाया है रवा से, roasted rava से, रोस्टेड पीनट है, vermecilli है और jeera है। तो आइए शुरू करते हैं।
तो microwave रोस्टिंग टिप्स में सबसे पहले आएगा roasted rava, जिसे हमें लगेगा एट मिनट्स। और तो सबसे पहले हम लोग देखिए, अभी रवा मैंने एक कप ले लिया है, उसमें मैंने थोड़ा सा और रवा लिया है। ये चार लोगों के लिए सर्व करेगा। तो इसमें मैं ऑयल डाल रही हूँ, ठीक है। थोड़ा सा मिला लें दीजिए और उसके बाद इसे microwave में रख दीजिए। हमें microwave कर लेना है सिक्स मिनट्स के लिए। Six hundred watt output power है ये, जिसका मतलब होता है मीडियम हाई। ओवन के हिसाब से ये sixty seven percent power level है जो सिक्स हंड्रेड what में यूज़ किया जाता है। तो ये देखिए, अभी ओवन से मैं निकाल लिया रवा और ये हो गया है रेडी। लाइट का रिफ्लेक्शन आ रहा है इसलिए आपको वाइट दिख रहा है, लेकिन ये ऑलरेडी हो चुका है। अगर आपको और थोड़ा ब्राउनिश करना है तो आप इसे रख सकते हैं और दो मिनट के लिए। तो नेक्स्ट है vermecilli Sewai. देखिए, इसके लिए मैं हाफ कप ऑफ Sewai लिया है। इसमें भी थोड़ा सा मैंने ऑयल पुट करके इसे मैं ओवन में रख रही हूँ और इसे हम करेंगे वापस से सिक्स मिनट्स के लिए microwave सिक्स हंड्रेड what में। मेक श्योर कि आप बार बार इसे स्टिर करें, नहीं तो ये जल जाएगा। ज़्यादा अमाउंट में रहा तो भी आपको दो दो मिनट के गैप में इसे स्टिर करना है। इसके बाद है रोस्टेड पीनट। इसमें हम लोग लेंगे हाफ कप ऑफ पीनट्स और इसे हम लोग थोड़ा सा प्लेट में, इसको मैं बेकिंग प्लेट में यूज़ कर रही हूँ, इसको प्लेट प्लेट में अच्छे से फैला दीजिए ताकि इवनली ये डिस्ट्रीब्यूट हो जाए। आप इसे जार में भी ले सकते हैं, लेकिन मैंने इसे थोड़ा सा ही मुझे बेक करना था इसलिए मैंने इसे प्लेट में रखा है। और इसे भी मैं microwave कर ले रही हूँ सिक्स मिनट्स के लिए। अब मैटर कर इसमें डिपेंड करता है, इसमें मूंगफली दो टाइप की आती है, एक कच्ची आती है और एक ओल्ड आती है। तो फिर इसमें क्या होता है कि कच्चे को ज़्यादा टाइम लगता है और ओल्ड को कम। तो सिक्स और एट मिनट्स का नियर अबाउट इसको रोस्टिंग का टाइम लगता है। तो आप उसके हिसाब से इसे रोस्ट कर लीजिए। देखिए अभी रोस्ट हो चुका है, मैं निकाल लिया और ये देखेंगे आप कि काफ़ी गर्म है, इसलिए मैं आपको थोड़ा सा करके दिखा रही हूँ। चलिए आइए, फिफ्थ नंबर पे है jeera. तो इसे हमें एट मिनट्स लगता है। jeera पाउडर मुझे काफ़ी यूज़ में आता है, तो मैं इसे हमेशा jeera इसे microwave में ही इसे रोस्ट करती हूँ और थोड़ा सा ब्राउन होने के लिए वेट करती हूँ। तो वन एंड हाफ कप मैंने लिया है इसमें। तो हम लोग थोड़ा क्या करेंगे, इसे इसमें ऑयल नहीं डालना है, इसे हम लोग जस्ट ऐसे ही रोस्ट कर लेंगे। अब ये देखिए, आपको पाउडर काफ़ी टाइम काफ़ी जगह यूज़ होता है, बटर मिल्क में यूज़ होता है, उसट बनाने में यूज़ होता है, पराठे बनाने में डालने के लिए यूज़ होता है। तो ये मैं इसे पाउडर बना के काफ़ी दिन के लिए यूज़ कर सकते हैं। और इसे हम microwave कर रहे हैं टू मिनट्स के लिए और दो मिनट के बाद आप देखेंगे कि काफ़ी अच्छे से ब्राउनिश हो चुका है। तो हम लोग इसे ठंडा करके बाद में मिक्सर में मिक्स कर लेंगे। तो ये देखिए अभी हो चुका है ब्राउन और ये रेडी है। ये देखिए इसमें से काफ़ी स्टीम निकल रहा है, काफ़ी गर्म है ये। ये हो गया है जैसा मुझे चाहिए, जो टेक्सचर मुझे चाहिए, जो जैसा मुझे चाहिए था ब्राउन वैसा हो गया। तो सिक्स्थ है baked potato. तो देखिए बॉयल पोटैटो के लिए काफ़ी टाइम लगता है, दो सीटी दो या फिर तीन सीटी दो उसके लिए। तो मैं क्या, मुझे एकदम जल्दी से चाहिए, अगर पराठे बनाने के लिए चाहिए तो मैं इसे पराठे सैंडविच कुछ भी बोलिए, तो मैं इसे क्या करूँगी, एक आलू लिया है मैंने, उसे फॉर्क से प्रिक कर दिया है। आप ऑयल ना सॉल्ट भी लगा सकते हैं। मैंने डायरेक्ट इसे ओवन में रख दिया और ओवन में रख लिया और इसे मैं नाइन हंड्रेड what में चार मिनट के लिए microwave कर रही हूँ। ठीक है, अब जब आप देखेंगे microwave हो जाने के बाद इसकी ऊपर की लेयर थोड़ी सी क्रश हो गई है। आप इसे निकाल लीजिए और इसका कवर पील कर लीजिए। अब पील करने के बाद आप देखोगे कि ये अच्छे से बॉईल हो चुका है। अब मैंने इसे छोंक लगा के इसकी सब्ज़ी बना ली थी जो मुझे डोसे के लिए लगी थी। तो आप इससे डोसा के लिए सब्ज़ी यूज़ कर सकते हैं, पराठे के लिए यूज़ कर सकते हैं या सैंडविच के लिए यूज़ कर सकते हैं। देखिए अच्छा लग रहा है ना, काफ़ी जल्दी हो जाता है, चार मिनट में हो जाता है ये। तो आइए सेवन्थ में बात करते हैं उड़द पापड़। उड़द पापड़ हमें डेली खाना लंच या डिनर के वक्त हमें लगता है, तो उसके लिए हम डायरेक्ट ऑयल, किसी को बिना ऑयल का चाहिए, किसी को ऑयल का चाहिए। मैं इसे ऑयल ग्रेस करके लेती हूँ, मुझे अच्छा लगता है इसकी टेस्ट। तो फिर मैंने इसे थोड़ा सा ये ले लिया पापड़ और इसमें मैं थोड़ा सा ऑयल लगा रही हूँ दोनों साइड से। थोड़ा सा ही ऑयल लगता है। अब जब हम लोग कढ़ाई में फ्राई करते हैं तो काफ़ी ऑयल चला जाता है। तो ये सेम थोड़ा सा इसको ग्रेस कर लीजिए और microwave कर लीजिए वन मिनट के लिए और देखिए आप एकदम जैसा तला हुआ पापड़ है वैसे ही वो होगा। लेकिन कितने मिनट में हुआ, वन मिनट में। देखिए कितना अच्छा लग रहा है ना। ये देखिए मैं आपको अभी तोड़ के भी दिखाती हूँ, इसमें कितनी क्रिस्पी बना है, कितना क्रिस्पी है, देखिए कड़क भी है, है ना। तो आइए अभी हम सब देखते हैं कि जितना आज भी हमने रोस्ट किया है उसका व्यू कैसा दिखता है। ये देखिए रवा का मैंने upma बना लिया था, ये मेरा सर्व का बाउल है, तो ये मैंने उसी को आपको दिखा रही हूँ। सेवैयाँ रखी है, आप इसको स्टोर करके भी रख सकते हैं, पीनट्स को और रोस्ट करना है रख सकते हैं, या फिर इसको डब्बे में पैक कर लीजिए। और ये जीरा पाउडर जो हम लोग पैक करके रख सकते हैं। तो देख के पक्का बताइए आज का वीडियो मेरा आपको कैसा लगा। लाइक से सब्सक्राइब करना ना भूलें। Stay safe, stay home, thank you, bye bye.